आशा करता हूँ कि अच्छे होंगे। दोस्तों, जो यूपी में जो इलेक्शन है, जो चुनाव है, उनकी भी आज घोषणा हो जाएगी। आज घोषणा उनकी भी हो जाएगी। और जिनके सेक्शनल में चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह जिनके नंबर हैं, वो आप कमेंट कर रहे थे रेगुलर, उन कमेंट को भी मैं उठाऊँगा, सारी चीज़ों पर बात करने वाला हूँ। दरोगा भर्ती का रास्ता साफ, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर लगाई रोक। बिग अपडेट है भाई, 9534 का रास्ता साफ हो गया। आप देख लीजिए, सारी आपकी कमेंट्स उठाई हैं, कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग है, सारी आपकी कमेंट है, सारी चीज़ों पर बात करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखना है और सभी आपके सवाल हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि ये कल ही मतलब फैसला सुनाया गया था, तो मैंने भी वीडियो बना के आपको बता दिया है। दरोगा भर्ती का रास्ता साफ, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर लगाई रोक। अब ये क्या है, थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लेते हैं कि जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट ने जो निर्णय दिया था वो स्टूडेंट के पक्ष में दिया था। जो भी मतलब 600 से 700 स्टूडेंट थे तो उनके पक्ष में दिया था कि भर्ती बोर्ड को रिजल्ट फिर से तैयार करना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या है कि भर्ती बोर्ड के पक्ष में मतलब फैसला सुनाया है। उन्होंने बोला है कि जो भी उन्होंने रिजल्ट दिया है वो बिल्कुल ठीक है और जो भी स्टूडेंट ट्रेनिंग कर चुके हैं उनको नियुक्ति पत्र दिए जाएँ, ठीक है। तो ये तो रहा भाई प्रोसेस, ठीक है। सारी इसमें लिखी हुई है इन्फॉर्मेशन, वो कोई आपकी जानकारी की है नहीं। अब इसमें बताया गया है कि 24 से 48 घंटों में चुनाव हो सकता है यूपी में चुनाव का ऐलान, ठीक है। तो पाँच राज्यों में चुनाव की तैयारी है, तो आपके भी उत्तर प्रदेश में कि क्या है कि चुनाव मतलब आज घोषणा हो जाएगी। ये ट्विटर ट्वीट करके भी देख लीजिए कि हिंदी न्यूज़ की हेडलाइंस ने आज तीन बजे, साढ़े तीन बजे मतलब गोवा, पंजाब, मणिपुर, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनावों के कार्यक्रम की घोषणा की जाएगी। अब इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है आपकी भर्ती पर, वो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। और आप बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना है। देखिए, रिजल्ट जारी होने वाला है, इसका मतलब जो भी होना होगा जल्दी से या तो रिजल्ट आ जाएगा, डीवी पीएचडी वगैरह हो जाएगा, नहीं तो एक परसेंट, एक परसेंट ऐसा भी चांस है कि आपका जो रिजल्ट है वो मतलब इलेक्शन के बाद भी आ सकता है, कभी भी आ सकता है, मतलब उस चीज़ की टेंशन ना ले, रिजल्ट जल्दी भी जारी हो सकता है। अब मैं आपकी थोड़ी सी कमेंट उठाता हूँ, लास्ट में फिर इन चीज़ों पर बात करेंगे, ठीक है। जैसे कि कमेंट्स आ रहे हैं कुछ भाइयों के, सबसे पहले मैं कमेंट उठाता हूँ। जो सबसे पहले आपको डाउट आ रहा है वो ये आ रहा है कि आप जैसे किसी के पंद्रह क्वेश्चन हैं, किसी के सोलह क्वेश्चन हैं, किसी के सत्रह क्वेश्चन हैं, किसी के अठारह हैं, किसी के चौदह हैं, तो उनको मतलब ये सवाल उनके दिमाग में उठ रहा है कि भैया हम फेल तो नहीं हो जाएंगे, हम पास, मतलब जो तेरह वाले हैं वो ये बोल रहे हैं कि भैया हम पास हो सकते हैं, जो चौदह वाले हैं या पंद्रह वाले हैं वो सोच रहे हैं कि हम फेल भी हो सकते हैं। जी हाँ, तो जैसे कि एक कमेंट आया है, नाम मैंने आपको नहीं बताया, पचानवे क्वेश्चन इनके ठीक हैं और पंद्रह हैं इनके जीएस में, तो will I get out of sectional cut off in GS in normalisation. इनको डर है कि नॉर्मलाइजेशन में क्या मतलब मैं पास हो जाऊंगी, फेल तो नहीं होंगी, ठीक है। इन्होंने बोला रिप्लाई करिए, तो मैं बताना चाहूँगा, देखिए पंद्रह क्वेश्चन है तो आप जीएस में अभी तो आप पास हो, लेकिन अब वो आपकी किस्मत पे डिपेंड करता है। बाकी मतलब 99.99% यही चांस है कि मतलब आप पास रहेंगे। 0.1% ऐसा हो सकता है कि आपका एक आध क्वेश्चन कम कर दिया जाए, लेकिन अभी 15 क्वेश्चन आपके आंसर की से हैं, हो सकता है कि आपकी शिफ्ट में एक आध क्वेश्चन जीके में गलत भी हो तो आपके 16 या 17 हो जाएंगे, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। बाकी 2016 के हिसाब से अगर मैं बताऊँ तो जो लोग सेक्शनल में पास थे उनको फेल कर दिया गया था, जो फेल थे उनको पास कर दिया गया थे, ठीक है। तो बाकी वो नॉर्मलाइजेशन में पता लगेगा क्या होता है, ठीक है। अब ये बोल रही हैं कि चौरासी क्वेश्चन है, जीएस में तेरह है, प्लीज़ बताइए मेरा होगा क्या सर। देखिए तेरह क्वेश्चन इनके हैं किसमें, जीएस में। जब जीएस में इनके तेरह हैं तो अभी ये सेक्शनल में फेल हैं। अगर इनका नॉर्मलाइजेशन हो गया, इनकी शिफ्ट को फ़ायदा हो गया एक से दो क्वेश्चन का, तो ये क्या है सेक्शनल में पास हो जाएंगी, ठीक है। तो ये भी किस पे डिपेंड करेगा, नॉर्मलाइजेशन पे डिपेंड करेगा। मतलब इनको भी अपनी आस रखनी है, जिनके तेरह और बारह भी है ना, तो वो भी अपनी आस रखें। हो सकता है एक से दो क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में गलत हों और आप सेक्शनल क्वालिफाई हो जाएँ, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। अब जैसे देखिए ये कितना अच्छा स्कोर है, अगर आप देखेंगे रीजनिंग में चौंतीस है, मैथ में सत्ताईस है, हिंदी में अट्ठाईस है, तीनों में कितना बहुत अच्छा स्कोर है। और ऐसे लोग बहुत सारे होंगे, ये एक नहीं है, मैंने तो कुछ ही कमेंट उठाई हैं, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनके मतलब इस तरीके के क्वेश्चन से ठीक होंगे। और जीएस में क्या है, एक क्वेश्चन से फेल है, जीएस में क्या है, एक क्वेश्चन से फेल है और बीस तारीख की फर्स्ट शिफ्ट में इनका पेपर है, ओबीसी से है। तो अब देखिए इनको क्या करना चाहिए, मैं बताऊंगा कि इनको अपनी रनिंग जारी रखनी चाहिए, क्योंकि तेरह क्वेश्चन है, हो सकता है एक से दो क्वेश्चन आपकी भी शिफ्ट में गलत हो जाए या आपको नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिल जाए, तो आपका पॉसिबिलिटी है कि आपका सेक्शन क्वालिफाई हो जाए। मतलब एक दो क्वेश्चन का मतलब हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, आपको मतलब आशा अपनी रखनी है, होप नहीं खोनी है, अपनी रनिंग वगैरह रेगुलर रखिए। मैं तो यही कहूँगा तेरह वाले के चौदह हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, पंद्रह भी हो सकते हैं, सोलह क्वेश्चन भी हो सकते हैं। तो जिनके जिस भाई ने भी ये कमेंट करी थी, तो भाई बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, आपको भी अपनी रेगुलर तैयारी रखनी है। देखिए आप सभी के कमेंट उठा के मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ, क्योंकि कमेंट में मैं सभी का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन बोल रहे हैं कि सर जी मेरे जीके में अठारह क्वेश्चन है, राइट है सर, नॉर्मलाइजेशन में फेल तो नहीं होगा, चौबीस की थर्ड शिफ्ट में एक सौ ग्यारह क्वेश्चन है। बिल्कुल भी डरना नहीं। अब ये थोड़ी है कि जितने भी मतलब अठारह, उन्नीस, पंद्रह, सोलह वाले हैं वो सभी फेल हो जाएंगे। अरे भाई किसी किसी की शिफ्ट में ऐसा होगा कि उसके एक से दो क्वेश्चन कम हो जाएंगे, ये सब शिफ्ट में नहीं होगा, जो ज़्यादा ही आसान शिफ्ट मान ली जाएगी उसमें होगा। बाकी आपके अठारह क्वेश्चन है, ओवरऑल एक सौ ग्यारह है, तो भैया अपनी रनिंग करते रहें। बिल्कुल भी ऐसी कैटेगरी से हैं भाई आपका श्योर सिलेक्शन होगा। जिसकी भी ये कमेंट है भाई बताना, आप जब रिजल्ट आए कमेंट करके चैनल पर कमेंट करके जुड़ जाना कि बताना आपका सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ है। सौ परसेंट सिलेक्शन होगा, एक सौ ग्यारह क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा खासा स्कोर है, तो डरने की कोई जरूरत नहीं है, अफवाहों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। अब ये भाई बोल रहे हैं डीवीपीएसटी की दूसरी लिस्ट भी आएगी क्या, तो अभी ये बात कोई भी आपको कंफर्म नहीं बता सकता कि डीवीपीएसटी की दूसरी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। अभी फर्स्ट लिस्ट आने दो, फर्स्ट लिस्ट जब आ जाएगी तो उसके बाद ही आपको पता लगेगा कि दूसरी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि बिना फर्स्ट लिस्ट आए हुए अब डिपेंड ये करता है कि फर्स्ट लिस्ट, लिस्ट में इन्होंने कितने बच्चों को पास किया है। सपोज करो बीस हज़ार बच्चे लिए इन्होंने, अब बीस हज़ार बच्चों में से कितने बच्चों ने रनिंग करी है उस पर डिपेंड करता है दूसरी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। तो अभी आपको ज़्यादा सोचना नहीं है दूसरी लिस्ट के बारे में, आप ये सोचिए कि हमारा नाम फर्स्ट लिस्ट, लिस्ट में ही आएगा, ठीक है। अब ये भाई बोल रहा है कि सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो स्टार्टिंग में होगा बारह, तेरह और चौदह वालों को, देख लेना। तो भैया ये बिल्कुल आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए, बिल्कुल गलत है। कुछ लोग बोलेंगे शुरू वालों को फ़ायदा होगा, कुछ भाई, भाई बोलेंगे लास्ट वालों को फ़ायदा होंगे।
मेरे गाँव में दो लड़के थे दिल्ली पुलिस में, एक का पेपर था शुरुआत में, एक का लास्ट में था। तो जो शुरुआत वाला था इसका एक नंबर घट गया था और लास्ट वाले के ग्यारह या दस ग्यारह नंबर मतलब बढ़ गए थे। तो ऐसा कुछ नहीं है जिनका शुरू में है उन्हीं को फ़ायदा होगा, हो सकता है किसी को भी फ़ायदा हो सकता है, वो शिफ्ट पे डिपेंड करता है, ठीक है। ये दिल्ली पुलिस वाला सीधा साधा एग्जाम्पल बता रहा हूँ, अगर विश्वास ना हो तो बता देना कमेंट करके, आपको दोनों के रोल नंबर वगैरह भेज दूंगा। और दिल्ली पुलिस में दोनों के ही मतलब बराबर मार्क्स थे, एक का एक नंबर मतलब कम हो गया और दूसरे वाले भाई के कितने हैं, दस ग्यारह नंबर बढ़ गए थे। तो टेंशन नहीं लेनी है। अब इनके 92 क्वेश्चन ठीक हैं और जीएस में 15 हैं, तो ये भी सोच रही होंगी कहीं मैं फेल ना हो जाऊं, तो डरना नहीं है, जो भी पास है क्या सभी फेल थोड़ी हो जाएंगे सेक्शन में, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। जिनके सेक्शन क्वालिफाई हैं तो वो ये ना सोचे कि हम भैया फेल हो जाएंगे, और जो फेल हैं वो उम्मीद रख सकते हैं कि हाँ हम पास हो सकते हैं, लेकिन जो पास हैं वो फेल की उम्मीद ना रखें। बहुत ही कम केसेस आपको मिलेंगे जब रिजल्ट आएगा, तो बहुत ही कम केसेस आपको मिलेंगे कि आपको ऐसा बोला जाएगा कि जिस जो पास थे वो फेल हो गए, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल नहीं ले रही है। अब ये भाई बोल रहे हैं कि आपका दिमाग ख़राब है क्या, नोटिफिकेशन में नहीं पड़ा, उसमें साफ लिखा है चौदह से कम पर नहीं होगा। तो मेरे भाई चौदह से कम पे नहीं होगा, तेरह वाले का भी होगा, ये बात आप याद रखना, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में एक से दो क्वेश्चन उसका बढ़ सकता है, तो वो क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि सेक्शन वाइज नॉर्मलाइजेशन होगा। दो हज़ार सोलह में भी यही हुआ है, तो ये बात आपको याद रखनी है। दिमाग हमारा ख़राब है या आपका ख़राब है वो तो समय बताएगा, बाकी अगर आपका दिमाग सही है तो आप वीडियो मतलब बनाएं। अब एक दो कमेंट और थी जो बहुत ज़्यादा सवाल आपके दिमाग में उठ रहे थे, अब एक दो सवाल और ले लेता हूँ। ये भाई बोल रहा है मुझे लगता है डी वी के लिए कट ऑफ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये मतलब आपका मानना है कि 2016 वाली भर्ती पर प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? जी हाँ बिल्कुल, सपोज करो ये 2400 बच्चे या 2500 बच्चे थे इस भर्ती में, तो सभी के अच्छा स्कोर नहीं होगा, कुछ लोगों का अच्छा स्कोर भी होगा, तो वो फाइनल कट ऑफ में कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ेगा। जो डी वी के लिए आएगी उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये कहीं ना हद तक इस भाई ने सही बात बोली है, क्योंकि 2016 वाले कुछ ऐसे भी हैं 2021 में अच्छा नंबर लाए होंगे, बिल्कुल सही बात है। चलो एक कमेंट और थी, बहुत ही ज़रूरी है। सर नॉर्मलाइजेशन डी से पहले होगा या बाद में या फिजिकल के बाद होगा? भैया नॉर्मलाइजेशन जब आपका रिजल्ट आएगा तो वो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद ही आएगा, लेकिन आपको पता नहीं लगेगा कि किसके कितने नंबर बढ़े हैं, वो आपको नंबर पता नहीं लगेंगे, नॉर्मलाइजेशन होके ही आपका स्कोर आएगा। 2016 में ऐसा ही हुआ था, बाकी यही प्रोसेस रहने वाला है। अगर कुछ चेंजेस होंगे तो वो आपको वीडियो बना के मैं बता दूंगा, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन जो होगा डी से पहले ही होगा, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। तो सारी चीज़ें, और यूपी में इलेक्शन मतलब जो डेट है वो आज घोषित हो सकती है, तो अब देखते हैं इस भर्ती पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है इससे। तो ज़्यादातर भाई जितने भी थे आपने कमेंट की थी सभी के मैंने मतलब रिप्लाई कर दिए हैं। और वीडियो कैसी लगी आप भी बताना। देखिए आप ही के लिए इतने प्रयास कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होंगे जो नेगेटिव कमेंट करते हैं, तो नेगेटिव कमेंट आप करते रहेंगे, मैं वीडियो ऐसे ही बनाता रहूँगा, ठीक है। मुझे आपकी नेगेटिव कमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप में से बहुत भाई बहन हैं हमारे जो सपोर्ट कर रहे हैं, अच्छे से कमेंट करते हैं, तो मैं प्रयास करता हूँ सभी का वीडियो बना के रिप्लाई करूँ, ठीक है, सभी का जवाब दूँ, ठीक है। अगर आपकी फिर भी कोई राय है तो आप अगर आप देना चाहते हैं वीडियो में तो आप राय ज़रूर दें। और रिजल्ट के लिए मैं बात कर लेता हूँ, हाँ एक बात मैं बतानी भूल गया, तो रिजल्ट जो होगा इसका जारी होने के जो चांसेस हैं मुझे जो लग रहा है लगभग पंद्रह जनवरी तक।
पंद्रह जनवरी तक इसके रिजल्ट आने के चांसेस हैं। और ये कोई भी नहीं बता सकता। अगर भर्ती बोर्ड को भी आप कॉल करेंगे, भर्ती बोर्ड में भी आप कॉल कर लीजिए, क्योंकि एक भाई ने कॉल भी की थी, वो बता रहा था। भर्ती बोर्ड में भी अगर आप कॉल करेंगे तो वो भी आपको ये नहीं बता सकते कि हम रिजल्ट तब जारी करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें क्या है, भर्ती बोर्ड को खुद पता नहीं होती है। जब नोटिस आ जाता है, जब नोटिस ऑफिशियल नोटिस आ जाता है तो तब सबको ये चीज़ें पता लगती हैं, ठीक है। तो ये अभी कोई नहीं बता सकता पक्का कब रिजल्ट आएगा। बाकी जो एक अनुमान है, जैसे कि यूपी पुलिस भर्ती का लगाया जा रहा था, लेखपाल की भर्ती का लगाया जा रहा था, सभी अनुमान मतलब सच होते दिख रहे हैं सभी के। तो मुझे भी लग रहा है कि पंद्रह जनवरी तक जो होना होगा हो जाएगा। तो आज लगभग मतलब चार छः सात दिन और वेट कर लीजिए, जो भी होना होगा हो जाएगा। और अच्छे से भाई मैं तो यही कहूँगा, जिनको भी लगता है कि हमारा नंबर आ जाएगा वो रनिंग करते रहें। बाकी नॉर्मलाइजेशन भी अच्छा खासा खेल खेलने वाला है। अब नॉर्मलाइजेशन में किसको फ़ायदा होगा किसको नहीं होगा ये तो भाई किस्मत पे डिपेंड करेगा, ठीक है। ये तो भाई कोई भी आपको सही नहीं बता सकता। तो मैं आशा करता हूँ जो मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया है आपको चीज़ें समझ में आई होगी। जो सेक्शनल वाले चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह वाले भाई बहन थे उनको ये सवाल जितने भी थे क्लियर हो गए होंगे, रिजल्ट भी जल्द जारी होने वाला है, ठीक है। चलो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना, और अब आपसे मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, धन्यवाद।